नमस्कार मैं दिपिका बींग ममे में आपका स्वागत करती हूँ जब एक मा बच्चे को जन्म देती है तो एक बच्चे के साथ साथ जो है मा का भी जन्म होता है इसलिए बहुत जरूरी है कि मा का इस टाइंग पर ध्यान रखा जाए अच्छी देखबाल के साथ साथ ये भी जरूरी है कि मा को जो है अच्छा खाना दिया जाए क्योंकि जब एक मा बच्चे को जन्म देती है तो वो बच्चे को जन्म देने के बाद जो है काफी ज़्यादा कमजोर हो जाती है तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि उनके खाने पिने का इस टाइम पर विशेस रुप से ध्यान रखा जाए इसलिए हमारे घरों में यानि कि हमारे ट्रडिशन में जो है बच्चा जब जन्म ले लेता है तो मा को जो है गोंद का लड़ू खिला जाता है क्योंकि जो गोंद का लड़ू होता है उसके अंदर बहुत सारी अच्छी चीजे पाय जाती है जो मा के सरीर को इंप्रूब करने के लिए बहुत हेल्प करता है तो आज हम अपने इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाले हैं कि गोन के लड़ू अगर मा जो बचे को जन दे चुगी है अगर वो खा दी है तो इसके क्या-क्या फाइदे होते हैं और अगर आपके लिए ये वीडियो जो है इन्फोमेटिव हो आपको ये वीडियो अ कोने उसे भी हिट कीजेगा नमबर वन जो एक मा होती है जब बच्चा वो डिलिवर कर देती है यानि कि जब बच्चे का जन हो जाता है तो मा का जो सरीर होता है वो काफी जादा जो है वीडियो हो गया होता है क्योंकि बहुत जादा जो है मा थक गई होती है प्लस बहुत जो सरीर जोता है तो साथ ही जो का एक बनातों जाते है और पापस सेस कांचे का पर फेट में रखर बनाते हैं जिसके बाद की बच्चा पेट में अच्छे से सहाते हैं तो वापस जब बत्चा धिलिवर हो जाता है तो वापसimetे जो ऑर्गन से अपनी जगवह पर आने लगता है तो इस टाइम पर जो बोड़ी यों बहुत जादा काम कर रही हो दिस ब्टॉड लॉस हुआ रहता है तो बोड़ी काफी जग़ होती है क्योंकि उसके अंदर काफी ज़्यादा पोसततो होता है तो अगर मा को गोंद के लड़ू खिलाएंगे तो उनका जो बॉड़ी है वो रिकवर होने में काफी हेल्प करता है तो इसलिए हमारे घरों में यानि कि अपने घरों में गोंद के लड़ू को जो है विसेज माना जाता है आफ्टर डिलिवरी नमबर टू डिलिवरी के बाद यानि कि जब बच्चे का जन्म हो जाता है तो एक मा को जो है न काफी ज़्यादा दर्दों से भी गुजरना पड़ता है after delivery क्या होता है कि मा को जो है जोरो का जो दर्द होता है वो होने लगता है कमर का दर्द होने लगता है यानि कि जो भी joints होते हैं उन सब के pain स्टार्ट हो जाते हैं साथ ही काई मा को headache का भी problem रहता है गोंद के लड़ू के अंदर जो है जरूरी पोशकतत्व पाया जाते हैं जैसे calcium और vitamin पाया जाता है तो ये body को जो lubricate करने में भी काफी help करता है जिसके वज़े से joint pain वगेरा जो होता है उसमें काफी मदद मिल जाती है तो इस time पर मा को जो है गोंद का लड़ू जरूर खाना पॉइंट 3 है कि जो गोंद के लड़ू होते हैं उसके अंदर जो fat और fiber होते हैं वो बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है यानि कि जो जरूरी पोशकतत्व है वो पाया जाता है तो इस time पर अगर मा जो है गोंद का लड़ू खाती है तो उनके body क्योंकि उन्होंने बच जो है गोंद का लड़ू खाए तो जो मा का जो दूद होता है वो भी काफी अच्छा बनने लगता है क्योंकि इसके अंदर जो है बहुत ज्यादा आपको विटाइमेन प्रोटीन मिल जाता है क्योंकि आप जब गोंद का लड़ू बनाते हो ना तो इसकी जो रैसिपी है अ आपको जुँवर्स सब्सक्राइब कर दो जाता है क्योंकि अट आप बड़ूर्स का बया बहुत अच्छे से नहीं है और भी का जब यह जाता है और जो फोट्थ पॉइंट है क्योंकि आफ्टर डिलिवरी जो मोस्ट अप मुमेन को यह प्रप्लम हो प्रॉबलम होता है क् अगर आफटर डिलिवरी आप गोंद का लड़ू खाते हो तो गोंद के लड़ू के अंदर बहुत सारा काल्शियम पाया जाता है जो फिप्थ पॉइंट है वो है कि गोंद के लड़ू में पढ़ने वाले देसी घी और जो मेवे होते हैं इसके अंदर पोसक तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसलिए जबी भी गोंद का लड़ू बनता है तो उसके अंदर भर-भर के मेवे पड़ते हैं और देशी घी पड़ता है जिससे की गोंद का लड़ू होता है जो उसकी रिकवर करने की चमता होती है वो दूगनी हो जाती है तो अगर आपके बच्चे की आप डिलिवरी कर चुके हो यानि की बच्चे का जन्म हो चुका है तो आपको इस टाइम पर जो है गोंद का लड़ू जरूर खाना चाहिए बच्चे की delivery होने के बाद मा को जो है ना गोंद का लड़ू जरूर खाना चाहिए जिससे की बच्चा और जच्चा दोनों गों काफी health मिलती है क्योंकि after delivery जो मा होती है वो काफी ज़्यादा weak हो गई होती है तो उनकी body को recover करना काफी ज़्यादा जरूरी होता है और अगर आप गोंद का लड़ू ले रहे हो तो एक गोंद के लड़ू के साथ आपको एक ग्लास दूद भी पीना चाहिए इससे आपको काफी help होगी और आप फटाफट से जो है recover हो जाओगे तो दोस्तो यह कुछ information थी जो कि गोंद के लड़ू के benefits के उपर था कि अगर आप गोंद का लड़ू खाते हो तो आपको क्या-क्या फायदे होते हैं अगर अपके घर में बड़े हैं यानकी अपकी डादी मा है नानी मा है या आपकी मा और सासू माए तो आपको गोंद का लड़ू जरूर बना करके मिल जाएगा पर अगर आप कहीं बाहर रहते हो और ऐसे तो आपको काफी ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाला है तो इसे like जरूर कीजेगा और इसको like करने के बाद अगर आप चाहते हो कि इसे दूसरे की भी hair पो सके तो इस video को उनके साथ share कीजेगा और इसी तरह के informative videos जो है हमारे चानल पर देखने के लिए हमारे चानल being mommy को subscribe कीजेगा और साथ ही जो red bell icon है उसे भी hit कीजेगा